हेलो दोस्तों, आप सभी का मैं एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि हमारी C C R P F S C M and A S I steno के लिए Time and Work की क्लासेस चल रही हैं, जो कि मैं previous year S S C G D M T S C H S L के क्वेश्चन आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। तो ये हमारी Time and Work की क्लास थर्ड है। अगर आप इससे पहले की क्लासेस नहीं देखे हैं तो आप उसे ज़रूर वॉच करें, उससे आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। वहाँ पर मैंने बेसिक से बताया, वहाँ के क्वेश्चन लेवल थोड़ा छोटे थे और जैसे जैसे हमारी क्लासेस बढ़ती जाएंगी क्वेश्चन का लेवल भी बढ़ता जाएगा और ये क्लासेस आपके लिए बहुत ही बेनिफिट होंगी, क्योंकि ये जो क्वेश्चन है एसएससी के द्वारा और हाल ही में पूछे गए latest pattern पर है, जैसे कि ये हाल ही फिलहाल हाल फिलहाल में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो आप अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो मैं श्योर करता हूँ कि आपको कुछ न कुछ बहुत ही बेनिफिट होगा अगर आप Time and Work के क्वेश्चन कर रहे हैं और अच्छे लेवल के क्वेश्चन आपको मैं कराने जा रहा हूँ। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। दोस्तों, हमारा पहला क्वेश्चन है कि ए एक कार्य को पंद्रह घंटे में कर सकता है। दोस्तों, अगर आप पिछली दो क्लासेस नहीं देखे हैं तो आप उन्हें ज़रूर देखें, उसी के बाद आपको जो क्वेश्चन करने का तरीका है वो मालूम हो जाएगा, जो कि मैंने पिछली दो क्लासेस में अच्छे से इसके साथ क्या किया है, एक्सप्लेन किया है, तो आप उन्हें ज़रूर देखें। क्या बोल रहा है दोस्तों क्वेश्चन कि ए एक कार्य को पंद्रह घंटे में पूरा कर सकता है। कोई व्यक्ति ए है जो किसी कार्य को पंद्रह घंटे में पूरा कर सकता है और बी उसी कार्य को तीस घंटे में पूरा कर सकता है। तो दोस्तों, यहाँ पर उनका टाइम ए और बी का हमें टाइम पता चल गया। अब हमारा टारगेट क्या होता है, टोटल वर्क निकालना। टोटल वर्क निकालना। टोटल वर्क कैसे निकालते हैं? टोटल वर्क जो ए और बी का टाइम है, उनकी जो नंबर्स हैं उनका क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। पंद्रह और तीस का एलसीएम कितना हो जाएगा दोस्तों, तीस हो जाएगा। और इनके बाद क्या है, हमारा टारगेट रहता है एफिशिएंसी निकालना। एफिशिएंसी कैसे निकालते हैं दोस्तों, कि जैसे यहाँ पर ए एक कार्य को पंद्रह दिन में कर रहा है, तो पंद्रह दिन में कार्य कर रहा है तो टोटल वर्क से जब डिवाइड करते हैं उसके टाइम को, तो हमें पता चलता है कि वो एक दिन में कितना कार्य करता है और एक दिन में किया गया कार्य ही क्या होता है दोस्तों, एफिशिएंसी होता है। तो तीस को पंद्रह के साथ डिवाइड करेंगे तो टू हो जाएगा, तो ए की एफिशिएंसी टू, और तीस को तीस के साथ डिवाइड करेंगे तो वन, तो बी की एफिशिएंसी वन। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। ए द्वारा पाँच घंटे कार्य करने के बाद बी भी शेष कार्य को पूरा करने के लिए ए के साथ शामिल हो जाता है। शेष कार्य कितने दिन समय में पूरा हो जाएगा? दोस्तों, आप ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए कि ए द्वारा पाँच घंटे कार्य करने के बाद अभी जो है अकेला ए पाँच घंटे तक कार्य करेगा। ए अगर पाँच घंटे कार्य करता है तो एफिशिएंसी एक की कितनी है? दो है। तो दो एफिशिएंसी के साथ पाँच काम करेगा तो ए कितना काम कर लेगा? दस काम कर लेगा। और काम कितना था? तीस। तो, तो रिमेनिंग कितना दोस्तों बचा? दस तो कर लिया तो रिमेनिंग बचा बीस काम। और बीस काम को बोल रहा है कि अब बी के साथ करेगा। बी की एफिशिएंसी कितनी है? दो। और ए की कितनी है? सॉरी बी की कितनी है? वन। और वो ए की कितनी है? दो। तो टोटल एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी? तीन। तो इसको आप डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा? तीन छः अठारह। मतलब हमारा जो छः वाला ऑप्शन होगा वही होगा। तो ऑप्शन एलिमिनेट भी कर सकते हैं, पाँच, ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। अब दो ऑप्शन में हम फंस गए हैं तो चलिए सॉल्व कर लेते हैं पूरा। ऐसे ही आपको एलिमिनेट भी करना मैं सिखाऊंगा कि आपको ऑप्शन कैसे एलिमिनेट करना है ना। अब यहाँ पर क्या हो गया, रिमेनिंग कितना बचेगा? छः, दो बचा ना, छः, तीन छः अठारह और दो बचेगा तो टू बाई थ्री, सिक्स, छः आवर टू बाई थ्री में करेगा। मतलब इसको हम क्या कर लें, टू बाई थ्री को मिनट में, क्योंकि हमारा आंसर मिनट में दे रहा है, तो मिनट में चेंज करने के लिए क्या कर देंगे दोस्तों, सिक्सटी से क्या कर देंगे मल्टीप्लाई। तो ये कितनी बार में कट करेगा, बीस तीन साठ, तो छः आवर चालीस minute. Option number A right answer. I hope question आपको समझ में आ गया होगा। अगर न समझ में आया होगा तो आप वीडियो को थोड़ा रिवर्स करके देख लेना। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आप देखेंगे कि इनका जो लैंग्वेज है बहुत ही अभी बेसिक क्वेश्चन जो S S C G D में जो आ रहे हैं अभी क्वेश्चन आ रहे हैं उन्हीं के लेवल को मैंने लिया है। और हमेशा इस चैनल पर दोस्तों मैं पूरे प्रीवियस ईयर आपको हर एक चैप्टर वाइज करा रहा हूँ। जैसे दो क्लासेस Time and Work की हो गई हैं, अभी और क्लासेस होंगी अभी, इसके बाद फिर मैं एवरेज, प्रॉफिट लॉस, हर एक की वीडियो Time and Work और पूरा प्रीवियस ईयर टारगेट करूँगा, है ना। और क्वेश्चन का लेवल पहले शुरू में थोड़े ईजी रहेंगे, इसके बाद हार्ड होते जाएंगे। पूरा प्रीवियस ईयर टारगेट रहता है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखना और वीडियो को लास्ट तक देखना, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोलता है कि यदि क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है ना, यदि कोई पुरुष है, बीस पुरुष हैं, किसी कार्य को छत्तीस दिनों में पूरा कर सकते हैं, तो कितने पुरुष उसी कार्य का तीन बटे चार भाग अट्ठारह दिनों में। बीस पुरुष हैं, किसी कार्य को कितने दिन में, छत्तीस दिन में कर रहे हैं, कर रहे हैं। ये हमारा क्या हो गया, टोटल वर्क हो गया, है ना। अगर कोई पुरुष और दिन दिया है, बीस पुरुष किसी कार्य को छत्तीस दिन में कर रहे हैं, तो वही हमारा टोटल वर्क हो गया। अब उसका हमें बोल रहा है कि ये कार्य नहीं करवाना है टोटल वर्क, हमें कितना करवाना है, तीन चौथाई, तीन चौथाई मीन्स थ्री बाई फोर। तो इंटू कितना कर देंगे, थ्री बाई फोर हमारा ये कार्य निकल गया, टोटल वर्क का थ्री बाई फोर निकल गया। और कितने दिन में करवाना है, अट्ठारह दिनों में, तो डिवाइड बाई कितना कर देंगे, अट्ठारह, ये हमारा बराबर हो जाएगा मैन। और कितने मैन करेंगे वही हमें फाइंड आउट करना है। तभी जो कैंसिल होता है चार से कितनी बार में जाएगा, पाँच बार में, ये अट्ठारह से सीधे दो बार में कितना हो गया, पाँच दूनी दस, तिहाई तीस। ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दोस्तों।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इस प्रकार के क्वेश्चन मैंने पिछले दो वीडियो में आपको लगभग दस क्वेश्चन, पाँच छः क्वेश्चन करवा चुका हूँ, उसी प्रकार से हैं। क्या बोल रहा है दोस्तों कि एक्स एक कार्य का, ये जैसे पिछले क्वेश्चन में जो क्लासेस में जो क्वेश्चन रहते थे उनका लेवल थोड़ा आसान था, अब जो क्वेश्चन का लेवल जो है तो धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है। अब यहाँ पर जो लैंग्वेज है होगी थोड़ा आपको और एक्स्ट्रा सोचना पड़ेगा क्या पूछ रहा है, उसके अनुसार आपको क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा। जैसे पूछ रहा है कि एक्स एक कार्य का एक बटे चार भाग तीन दिनों में पूरा कर सकता है, वाई समान कार्य का एक बटे छः भाग चार दिनों में पूरा कर सकता है। एक्स और वाई ने एक साथ छः दिनों तक कार्य किया और जेड अकेले शेष कार्य को आठ दिनों में पूरा करता है। यदि वाई और जेड एक साथ कार्य करते हैं तो वे समान कार्य को पूरा करने में कितना समय लगेगा। दोस्तों कुछ समझ में ना आ रहा होगा क्या क्वेश्चन बोल रहा है, क्या करना है, तो चलिए स्टेप बाय एक एक स्टेप में समझते हैं। यक्स एक कार्य का एक बटे चार भाग तीन दिन में करता है। दोस्तों अगर इस प्रकार का क्वेश्चन आ जाए कि एक्स या ए बी सी किसी कार्य का एक बटे चार, दो बटे चार, तीन बटे चार इतना काम इतने दिन में करते हैं, तो हमारा पहले टारगेट होगा कि हम उसका पहले टोटल वर्क निकालें। जैसे यहाँ एक्स जो है तो एक बटे चार कार्य कर रहा है, एक बटे चार कार्य तीन दिन में कर रहा है, मीन्स अगर वो टोटल काम हमें कितना करवाना है चार, बट वो कितना काम कर रहा है एक बटे चार मतलब एक काम तीन दिन में कर रहा है, तो चार काम कितने दिन में करेगा, बारह दिन में। इसी प्रकार बाई जो है तो एक कार्य का एक बटे छः भाग, एक बटे छः भाग मतलब एक कार्य छः काम करना है उसे, लेकिन एक काम कितने दिन में कर रहा है, चार दिन में, तो छः काम चौबीस दिन में, ये हमें टोटल वर्क। अब फिर यहाँ तक करने के बाद हमारा क्या है, टोटल वर्क निकालना है। चलिए निकालते हैं टोटल वर्क। टोटल वर्क क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह और चौबीस का एलसीएम कितना होगा, चौबीस, बड़ी नंबर पकड़ेंगे चौबीस, और चौबीस जो है तो बारह के टेबल में भी आता है और चौबीस के टेबल में तो आता ही है, तो ऑलरेडी हमारा चौबीस क्या हो जाएगा, एलसीएम हो जाएगा, और यही हमारा टोटल वर्क हो। अब हमारा टारगेट है एफिशिएंसी निकालना। एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे, एक्स के साथ जो डे है उसका क्या कर देंगे डिवाइड, तो बारह के साथ चौबीस का डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा टू, और चौबीस में चौबीस का डिवाइड करेंगे तो वन, तो एक्स और वाई की एफिशिएंसी आ गई दो और एक। अब नेक्स्ट स्टेप में देखते हैं क्या बोलता है, एक्स और वाई ने एक साथ छः दिनों तक कार्य किया, ठीक है। एक्स एक दिन में कितना कार्य कर रहा है दो, और ये कितना कर रहा है काम कर रहा है एक दिन में एक, तो टोटल काम कितने करेंगे एक दिन में तीन, और उन्हें कितने दिन तक साथ में काम करना है दोस्तों, छः दिन। थ्री इंटू सिक्स करेंगे तो एट्टीन मीन्स अठारह काम उन्होंने कर लिया साथ में। और हमें और जेड जो है, अब जेड के बारे में जेड आ गया बीच में कि जेड अकेले से इस कार्य को, जैसे अठारह काम अपना ऑलरेडी हो चुका है, एक्स और वाई ने कर लिया है, और बचा कितना, चौबीस में से अठारह माइनस करोगे तो कितना बचेगा, छः काम शेष बचेगा। रिमेनिंग वर्क अपना कितना बचा, छः काम। और इस छः वर्क को क्या बोल रहा है कि जेड कितने दिनों में काम कर रहा है? छः काम को जेड आठ दिनों में कर रहा है। कौन कर रहा है दोस्तों? जेड कर रहा है। तो इसकी काम में डिवाइड करेंगे किसका? दिन का। तो इससे क्या निकल आएगा? जेड की एफिशिएंसी निकल आएगी। इसको दो से काट दो, दो से कैंसिल करोगे तो कितना होगा? दो तिहाई छः, दो चौको आठ, तो तीन बट्टे चार क्या हो गई दोस्तों? जेड की भी हमें एफिशिएंसी मालूम हो गई जो कि अभी तक नहीं पता थी। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करते हैं कि यदि बाई और जेड एक साथ कार्य करते हैं, अब हमें बाई और जेड को एक साथ कार्य करवाना है, एक साथ करवा कार्य करवाना है मीन्स चौबीस काम को, एक मिनट दोस्तों थोड़ा इरेज कर देते हैं। एफिशिएंसी तो मालूम हो गई तीन बटे चार बाई की हो गई, और जेड की कितनी है दोस्तों? तीन बटे चार। जेड की एफिशिएंसी कितनी निकालें? तीन बटे चार। चौबीस काम को, चौबीस काम को हमें किसके साथ करवाना है? बाई और जेड के साथ। बाई कितना, बाई की एफिशिएंसी वन, जेड की एफिशिएंसी कितनी है दोस्तों? तीन बटे चार। इनको ऐड करोगे तो कितना होगा? एलसीएम कितना हो जाएगा? चार, और वन करोगे तो कितना हो जाएगा? इसको फ्रैक्शन का ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा? सात बटे चार, मीन्स सात बटे चार, बटे चार में है तो ऊपर जाएगा तो इंटू में आ जाएगा। तो ninety six divide by seven, ninety six divide by seven आपको ऑप्शन नहीं दिख रहा होगा, एक ऑप्शन यहाँ पर मिसिंग है, लिख सकते हैं यहाँ पर चौथा ऑप्शन कुछ भी दस। अब इसको डिवाइड करते हैं, देखते हैं कितनी बार में जाता है। तो सात से कितनी बार में जाएगा? सात एक कम सात, कैरी बचेगा दो, सात त्रिक इक्कीस। देखो तेरह आ रहा है अपना, तो तेरह एक ही ऑप्शन में है जो कि ऑप्शन नंबर थ्री है ना। अब पूरा हमें सॉल्व करने की ज़रूरत ही नहीं है। तेरह किसमें? ऑप्शन नंबर थ्री में। इसको आप चेक भी करते सकते हो। तेरह सते इक्यानवे, इक्यानवे पाँच, छियानवे बटे सात, छियानवे बटे सात फ्रैक्शन में हो गया, और ये मिक्स फ्रैक्शन में लिखा है, वही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो दोस्तों और लाइक ज़रूर कर देना एक, इससे हमको मोटिवेशन मिलता है। और अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी प्रकार की क्लासेस पाने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। ऐसे क्वेश्चन में मॉक में अगर आप जैसे S S C G D वगैरह के आप मॉक सॉल्व करोगे तो आपको वहाँ पे जो सोल्यूशन मिलेगा वो बहुत ही आपको जल्दी समझ में नहीं आएगा कि वो ऐसे सॉल्व करके आपको दे देंगे। मैं आपको पूरा सोल्यूशन बता रहा हूँ आपको कैसे करना है, है ना। तो इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। नेक्स्ट बात करते हैं, क्या बोल रहा है कि ए एक परियोजना को दस दिनों में पूरा कर सकता है, बी उसी परियोजना को पंद्रह दिनों में पूरा कर सकता है। यदि ए और बी मिलकर परियोजना पर कार्य करना शुरू करते हैं और बी परियोजना को पूरा करने से पाँच दिन पहले कार्य छोड़ देता है। वैसे क्वेश्चन आ गए दोस्तों, ये न्यू पर टाइप का क्वेश्चन है कि कोई अगर कार्य करने से पहले ही छोड़ देता है तो उस प्रकार के क्वेश्चन को कैसे करेंगे। और परियोजना फिर बोला है कि परियोजना कितने दिनों में टोटल कंप्लीट होगी। चलिए ये नया क्वेश्चन है, सॉल्व करते हैं।
सिर्फ आपको क्वेश्चन पढ़ना है, है ना। ए एक परियोजना को कितने दिनों में कर रहा है दोस्तों? ए एक परियोजना को दस दिनों में कर रहा है, बी उसी परियोजना को पंद्रह दिनों में कर रहा है। अब हमारा टारगेट क्या है? टोटल वर्क निकाला। टोटल वर्क कैसे निकालेंगे? एलसीएम लेके। पंद्रह, दस और पंद्रह का एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों? तीस हो जाएगा। तो मीन्स दस, ए की एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी? तीन, और बी की एफिशिएंसी पंद्रह के साथ डिवाइड करेंगे तो पंद्रह दूना तीस। तो एफिशिएंसी भी हमें पता होगी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्या है बोलता है, यदि ए और बी मिलकर परियोजना पर कार्य शुरू करते हैं और बी परियोजना को पूरा करने से पाँच दिन पहले ही छोड़ देता है तो परियोजना कितने दिनों में पूरी हो जाएगी? इस प्रकार के अगर क्वेश्चन आए दोस्तों कि कोई व्यक्ति कार्य करने से पहले ही छोड़ देता है तो हम मान लेते हैं कि उसने पाँच दिन कार्य नहीं छोड़ा, पाँच दिन और कार्य किया। जैसे यहाँ पर बी छोड़ रहा है ना, तो हम बी को पाँच दिन कार्य और करवा देते हैं उसी की एफिशिएंसी के साथ। तो बी कितना का, बी की एफिशिएंसी कितनी है दोस्तों? दो। दो एफिशिएंसी के दिन के साथ पाँच वर्क, पाँच दिन और वर्क करेगा तो कितने दिन वर्क हो जाएँगे? टोटल वर्क और करेगा तो दस हो जाएगा। पहले से ही अपना वर्क तीस था और दस वर्क और हो गया दोस्तों, कितना हो गया? चालीस वर्क। अब इस चालीस वर्क को तीन और दो के साथ क्या करना है? दोनों करवाना है। तीन दो पाँच एफिशिएंसी के साथ करेंगे तो पाँच अट्ठे चालीस। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो गया। अगर इस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं कि कोई व्यक्ति अगर कार्य छोड़ रहा है तो आपको क्या करना है कि उस कार्य को जितने दिन पहले छोड़ रहा है ना, और जो छोड़ रहा है उसी की एफिशिएंसी के साथ और कार्य करवा देना है, और कार्य करवाने के बाद जितना कार्य करेगा उसको टोटल वर्क में ऐड कर देना है, और जितना आएगा उसके फिर जो, जो बोला रहेगा वो अपन निकाल लेंगे। चलिए नेक्स्ट, आई होप क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं, ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है <clears throat> कि जॉन एक कार्य को प्रतिदिन आठ घंटे कार्य करते हुए छः दिन में पूरा कर सकता है, ठीक है। मनु प्रतिदिन चार घंटे कार्य करते हुए इसे तीन दिनों में पूरा कर सकता है। दिन में, एक दिन में बोल रहा है कि इतने घंटे अगर नाइन से थ्री बाई फाइव घंटे कार्य काम करते तो ये इसे पूरा करने में कितना टाइम लेंगे, ठीक है। जॉन को हम किसके साथ शो करते हैं? जी के साथ। जॉन ए को प्रतिदिन एक दिन में आठ घंटे काम करता है तो छः दिन में कितना दोस्तों काम करेगा? अड़तालीस घंटे काम करेगा, ठीक है। फिर बोला है कि मनु, मनु को एम से शो कर रहे हैं दोस्तों। मनु चार प्रतिदिन एक दिन में कितना काम कर रहा है? चार घंटे, और वो कितना काम कर रहा है? तीन दिन। तो एक घंटे प्रति एक दिन में चार घंटे, तो तीन दिन में बारह आवर।
अब हमारा टारगेट क्या है? टोटल वर्क निकालना, ठीक है। टोटल वर्क कैसे निकालेंगे? एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम कैसे निकालेंगे? बड़ी नंबर पकड़ेंगे। बड़ी नंबर क्या है? 48, और 48 जैसे ही देखेंगे तो 48, 48 के टेबल में तो आता ही है, साथ ही 12 के भी टेबल में आता है। तो हमारा एलसीएम क्या हो जाएगा? मीन्स टोटल वर्क हो जाएगा 48। अब इनकी एफिशिएंसी निकालेंगे तो इसकी एफिशिएंसी हो जाएगी 1, डिवाइड कर देंगे बारह, अड़तालीस को बारह के साथ डिवाइड करेंगे तो बारह चौको अड़तालीस, इसकी एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी? 4 हो जाएगी। अब बोल रहा है कि एक दिन में हमें कितना काम करवाना है? 48 काम करवाना है, ठीक है, 48 काम करवाना है किस एफिशिएंसी के साथ? 5 एफिशिएंसी के साथ। और कितने घंटे काम करवाना है दोस्तों? 9 सही इसको सॉल्व करोगे, 9 सही तीन बटे पाँच, तो पाँच इसको कैसे सॉल्व करते हैं? नौ पचे पैंतालीस, तीन अड़तालीस बटे पाँच, अड़तालीस बटे पाँच घंटे काम करवाना है। तो क्या हो जाएगा दोस्तों? इंटू पाँच एफिशिएंसी के साथ कितना काम करवाना है? अड़तालीस बटे पाँच घंटे काम करवाना है। तो ये पाँच से पाँच कैंसिल, और ये फोर्टी एट से फोर्टी एट कैंसिल, तो कितना हो जाएगा? 1 आएगा। वो एक दिन में वो जो है तो टोटल वर्क कंप्लीट कर लेंगे। हमने क्या किया दोस्तों कि पहले हमने एफिशिएंसी निकाली, फिर इसके बाद जो बोला था कि टोटल वर्क को इतने घंटे में करवाना है। पहले क्या है कि पाँच एक जो है जानो एक एफिशिएंसी के साथ और ये चार एफिशिएंसी के साथ, तो टोटल कितना हो जाएगा? पाँच एफिशिएंसी। और इनको कितने घंटे में करवाना है? अड़तालीस सही पाँच उठे पाँच, तो पाँच से पाँच और ये अड़तालीस से पूरा कैंसिल होकर अपना आंसर क्या आ जाएगा? 1 आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं। हनी और जन्नू मिलकर किसी कार्य को 20 दिनों में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। हनी को 12 दिनों तक कार्य किया और जन्नू ने शेष कार्य को अकेले छत्तीस दिनों तक पूरा किया। जन्नू ने अकेले पूरे कार्य को कितने दिनों में पूरा कर सकता है? ये दोस्तों थोड़ा न्यू pattern का नया क्वेश्चन है, तो आप इसे ध्यान से देखिएगा कि हनी और जन्नू ने मिलकर किसी कार्य को 20 दिनों में पूरा कर सकते हैं, ठीक है। अगर हनी प्लस जन्नू दोनों मिलकर कार्य करें तो कितने दिन में कर सकते हैं? 20 वर्क दिन में टोटल वर्क कर सकते हैं, ठीक है। फिर बोला है कि हनी ने 12 दिनों तक कार्य किया, हनी जो है तो 12 दिनों तक कौन काम की? हनी। फिर जन्नू ने शेष कार्य को छत्तीस, जन्नू ने शेष कार्य को 36 दिनों तक काम किया, छत्तीस थर्टी सिक्स डे तक कौन किया दोस्तों? जन्नू ने काम किया। अब देखो क्या बोल रहा है, फिर अब यहाँ हमें कैसे निकाले कि एफिशिएंसी क्या होगी, यहाँ पे टोटल वर्क निकाले। ये इस प्रकार के अगर क्वेश्चन आ जाए दोस्तों कि पहले दोनों साथ में मिलकर कार्य कर रहे हैं, मिलकर किसी कार्य को इतने दिन में कर रहे हैं, फिर अकेले अकेले कर रहे हैं, तो क्या मतलब हुआ कि हनी और जन्नू पहले काम कितने दिन में कर रहे हैं, बीस दिन में कर रहे हैं, तो ये टोटल वर्क ही तो हुआ। और ये जो अलग-अलग कर रहे हैं ये भी तो उसी काम को कंप्लीट करने के लिए अलग-अलग कर रहे हैं, तो ये भी तो टोटल वर्क ही हुआ ना। जब टोटल वर्क हुआ तो हम क्या कर सकते हैं, दोनों को क्या कर सकते हैं, इक्वल कर सकते हैं, क्योंकि दोनों क्या है, टोटल वर्क है, तो हमने इक्वल कर दिया। तो आई होप आपको समझ में आ होगा, आ गया होगा कि हमने दोनों को इक्वल क्यों किया, क्योंकि दोनों ही टोटल वर्क है। यहाँ साथ में कर रहे थे और यहाँ अलग-अलग कर रहे हैं, लेकिन काम तो एक ही कर रहे हैं, ठीक है, इसीलिए यहाँ पे हमने इक्वल कर दिया। अब चलिए इस इक्वेशन को सॉल्व कर लेते हैं। तो इसको अंदर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो twenty H plus twenty J equal to twelve H plus thirty six J. अब देखो एच एच एक तरफ ट्रांसफ़र कर लो और जे जे एक तरफ, एच और जे क्या है, नाम है हनी और जन्नू के, तो ये ट्वेंटी एच है और ये ट्वेल्व एच है, इधर आएगा तो कितना हो जाएगा, एट एच होगा, माइनस हो जाएगा, इक्वल टू ये ट्वेंटी जे है, ये थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में ट्वेंटी जे करोगे तो सिक्सटीन जे। अब, अब ये जो हमें निकल का रेशियो निकलेगा ना दोस्तों, तो ये हमें एफिशिएंसी का रेशियो देगा। तो एच अपॉन जे, जे को हमने इधर ट्रांसफ़र कर लिया तो सिक्सटीन और एट को इधर ट्रांसफ़र कर लिया तो ये two by one means H की एफिशिएंसी कितनी हो गई दोस्तों, टू हो गई, और जे की एफिशिएंसी कितनी हो गई, वन हो गई। और हमारा टारगेट है टोटल वर्क निकालना, और एच और जे में यहाँ पर एच प्लस जे एफिशिएंसी है, किस एफिशिएंसी के साथ कर रहे थे, तो एच प्लस जे कितना है, थ्री, तो थ्री इंटू ट्वेंटी करेंगे तो हमारा टोटल वर्क हो जाएगा। तो कार्य किससे करवाना है, जु-, जुन्नू अकेले कार्य को, जुन्नू की एफिशिएंसी कितनी है दोस्तों, वन है, तो वन करेंगे तो बीस तिहाई साठ होगा, साठ डिवाइड बार डिवाइड बाई वन करेंगे तो सिक्सटी ही आंसर होगा, जो कि आपका option number third right answer है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन उसी प्रकार का है जैसे हमने आपको समझाया है। आई होप पहले आप वीडियो को पॉज करें फिर क्वेश्चन को सॉल्व करें, वो ज़्यादा सही बेनिफिट होगा आपके लिए। तो जैसे P और Q एक कार्य को 21 दिन में पूरा कर सकते हैं, P प्लस Q एक कार्य को कितने दिन में कर सकते हैं, 21 दिन में, ठीक है। वे एक साथ मिलकर कार्य शुरू करते हैं। देखो यहाँ पर दोस्तों लैंग्वेज चेंज कर दिया है, पहले वे साथ मिलकर कार्य शुरू करना शुरू करते हैं, परंतु 12 दिनों के बाद, 12 दिनों तक तो साथ में कार्य कर रहे हैं। P प्लस Q बारह दिनों तक साथ में कार्य करते हैं। बारह दिनों के बाद क्यू कार्य जो है तो छोड़कर चला जाता है, क्यू ने कार्य को छोड़ दिया और शेष कार्य शेष कार्य को कौन किया, पंद्रह दिन में पी काम किया। तो वही है, ये भी टोटल वर्क है और ये भी टोटल वर्क है, इसलिए हमने इन दोनों को इक्वल कर दिया है। अब इससे हमें क्या निकालना है, एफिशिएंसी निकालना है। एफिशिएंसी निकालेंगे, अब इसको सॉल्व कर लो तो इक्कीस पी हो जाएगा, मल्टीप्लाई कर देंगे अंदर इक्कीस पी प्लस इक्कीस क्यू इक्वल टू बारह P plus twelve Q plus fifteen P. और पी पी एक साइड कर लो, तो यहाँ देखो बारह पी और पंद्रह पी कितना हो जाएगा, सत्ताईस पी, और ये इक्कीस पी है तो माइनस इक्कीस पी कर दो, और ये इक्कीस क्यू है और यहाँ पर कितना है दोस्तों, बारह क्यू, माइनस क्या कर दो, बारह क्यू, इसको सॉल्व कर दो तो कितना हो जाएगा, इक्कीस क्यू, ठीक है, तो बारह क्यू, इसको माइनस कर दो तो ग्यारह में दो गई दोस्तों, कितना हो जाएगा, नौ क्यू इक्वल टू, और ये माइनस करोगे तो सात में एक छः, छः पी, तो नौ क्यू बराबर छः पी। अब एफिशिएंसी निकाल लो, एफिशिएंसी कैसे निकालोगे, इसको पी और क्यू को एक साइड कर लो, तो P upon Q equal to कितना हो जाएगा, ये क्यू इधर ट्रांसफ़र हो गया तो नाइन अपॉन सिक्स क्या हो जाएगा, इनकी एफिशिएंसी हो जाएगी, जो कि तीन से कैंसिल हो जाएगा, तीन त्रिकाई नौ, तीन दूनी छः बराबर क्या हो जाएगा, पी अपॉन क्यू। तो आई होप इतना समझ में आ गया होगा। थोड़ा इसको इरेज कर देता हूँ मैं, यस। तो P और Q की एफिशिएंसी कितनी आ गई, P की तीन आ गई और Q की दो आ गई। अब हमारा टारगेट है टोटल वर्क निकालना, तो P और Q की यहाँ भी वैल्यू अगर पुट करोगे आप ना, तब भी आपका टोटल वर्क आ जाएगा, और यहाँ P और Q की वैल्यू पुट करोगे तो यहाँ भी टोटल वर्क आ गया। बट हम यहाँ पुट करेंगे तो हमको ज़्यादा ईजी पड़ेगा, क्योंकि हमें वैल्यू पुट करना है, है और नॉर्मल सॉल्व करना है। तो P प्लस क्यू कितना हो जाएगा, फाइव इंटू ट्वेंटी वन। फिर बोला है कि Q को कार्य करवाना है, है ना, तो Q की एफिशिएंसी कितनी है दोस्तों, P अकेला, सॉरी P से कार्य करवाना है, तो P की एफिशिएंसी कितनी है, तीन, तो तीन से डिवाइड कर देंगे, तीन सत्ते इक्कीस, सात गुणे पाँच करेंगे तो thirty five. Option number second जो है तो आपका राइट आंसर। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इस प्रकार के क्वेश्चन कभी भी आए कि अलग अलग टुकड़ों में कोई पहले साथ में कर रहे हैं कार्य, फिर अलग अलग कर रहे हैं, तो पहले आप उनका जो है तो क्योंकि इक्वल ही होगा, पहले टोटल वर्क है उनको फिर रेशियो निकाल लेंगे हैं इक्वेशन को सॉल्व करके। जो एफिशिएंसी आएगी आपकी रेशियो में उनको एक वैल्यू में पुट कर दोगे तो आपका टोटल वर्क आ जाएगा। फिर जिस चीज़ व्यक्ति का पूछा रहेगा उसका मैं हम लोग क्या लेंगे, डेज निकाल लेंगे। आई होप ये क्वेश्चन समझ आ, आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है। ए बी और सी एक कार्य को सात सही एक बटे दो दिन पंद्रह दिन तीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। तीन व्यक्ति हैं और तीनों का अलग अलग टाइम दिया है, ठीक है, कोई बात नहीं। ए बी सी सात सही एक बटे दो का मतलब होता है, इसको सॉल्व करेंगे तो सात दूनी चौदह, एक पंद्रह बटे दो। बी कितने दिन में कर रहा है? पंद्रह दिन में। सी कितने दिन में कर रहा है? तीस दिन में। ये तो इनका टाइम हो गया। अब हमारा टारगेट है टोटल वर्क निकालना। एलसीएम ले लो, पंद्रह पंद्रह तीस का एलसीएम कितना हो जाएगा दोस्तों? तीस हो जाएगा। अब इनकी एफिशिएंसी निकाल दो, तीस को पंद्रह बटे टू से डिवाइड करोगे तो कितना हो जाएगा? चार हो जाएगा, क्योंकि टू ऊपर पलट के चला जाएगा तो दो दूनी चार। और इसका निकालोगे बी का तो पंद्रह दूना तीस, और सी का निकालोगे तो वन, ठीक है। ए बी सी की एफिशिएंसी आ गई चार दो वन। फिर बोल रहा है कि ए और बी एक कार्य को एक साथ कार्य करना प्रारंभ करते हैं, लेकिन तीन दिन बाद एक कार्य को छोड़ कर चला जाता है। उसके बाद सी बी के साथ कार्य करने लगता है और दोनों कार्य पूरा होने तक कार्य करते हैं, तो संपूर्ण कार्य कितने दिनों में पूरा होगा? क्वेश्चन दोस्तों इजी है, थोड़ा क्वेश्चन की लैंग्वेज ज़्यादा कर दिया है। तो हम स्टेप बाय स्टेप पढ़ते हैं कि ए और बी एक साथ कार्य करना पर प्रारंभ करते हैं। तो ए की एफिशिएंसी कितनी है दोस्तों? चार। बी की एफिशिएंसी दो, तो छः एफिशिएंसी के साथ कितने दिन कार्य करते हैं? तीन दिन। तो कितना कार्य कर लेंगे? अट्ठारह कार्य कर लेंगे। और तीस कार्य था, अट्ठारह कार्य हो चुका है कितने दिन में? छः दिन में, सॉरी तीन दिन में कार्य हो चुका है कितना? अठारह। तो तीस में से अठारह माइनस करोगे तो बारह काम अभी रिमेनिंग बच गया है। और बारह काम को किसको करवाना है? सी और बी के साथ। और सी और बी की एफिशिएंसी कितनी है दोस्तों? एक की एफिशिएंसी टू और एक की वन, तो टोटल एफिशिएंसी तीन के साथ करेंगे तो कितने दिन में करेंगे? चार दिन में। तो पहले कितना टाइम लगा? तीन दिन पहले हो रहा था और अभी चार दिन लगा, तो टोटल हमें संपूर्ण कार्य पूछना है ना। अच्छा, टोटल वर्क कितने दिन में हुआ था? चार तीन सात। सेकंड ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों। इसी प्रकार पाइप और टंकी के भी क्वेश्चन होते हैं कि जो कि कितने टंकी में पानी भरेगी, कितने टंकी समय में टंकी कोई खाली करेगी। अगर कोई जो पाइप है अगर टंकी को खाली कर रही है तो उसे हम निगेटिव मानते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं भाई, खा कोई पाइप टंकी को अगर खाली कर रही है तो हमको क्या देंगे? निगेटिव उसको मार्किंग दे देंगे, क्योंकि वो पानी को क्या कर रही है? खाली। तो इसी प्रकार से ये क्वेश्चन करना है कि पाइप ए और बी एक टैंक को पंद्रह और अठारह घंटे में खाली कर सकते हैं। ए बी तीन पाइप है, सी है, ये तो पंद्रह घंटे में खाली कर सकती है, अठारह घंटे में खाली कर सकती है, तो हम इसको निगेटिव चिन्ह दे दे सकते हैं, क्योंकि खाली कर रही है तो माइनस कर रही है, क्योंकि पानी निकाल रही है। फिर सी अकेला टैंक को छः घंटे में भर सकता है, तो इसको प्लस चिन्ह दे देते हैं। ठीक है, आपको देना नहीं, बता बता रहा हूँ मैं किस प्रकार आपको समझने के लिए। अब अट्ठारह पंद्रह, ओ सॉरी पंद्रह अठारह और छः का आपको एलसीएम लेना है, तो एलसीएम कितना हो जाएगा दोस्तों, पहले आप अठारह को पढ़ें पकड़ें, अट्ठारह को पकड़ें तो अठारह दूना छत्तीस, अठारह तेईस चौवन, अठारह सौ बहत्तर, अठारह पंचे नब्बे, नब्बे हमारा जो हो जाएगा टोटल वर्क हो जाएगा, क्योंकि नब्बे ही है जो हर एक नंबर से कट रहा है, कट जा रहा है, पंद्रह से भी, अठारह से भी, छः से भी। तो ये हमारा टोटल वर्क हो गया, मतलब टंकी में इतना पानी है। तो पंद्रह के साथ डिवाइड करेंगे तो पंद्रह छक्का, ये निगेटिव हो रहा क्योंकि माइनस में एफिशिएंसी रहेगी, क्योंकि ये खाली कर रहा है। अठारह पंचे नब्बे, ये भी माइनस में होगी, और छः के साथ डिवाइड करेंगे तो पंद्रह छक्का नब्बे, ये प्लस में रहेगा। यदि तीनों पाइप को एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक का दो तिहाई, हमें टैंक पूरा नहीं भरना है दोस्तों, टैंक का दो तिहाई, टोटल हमारा नाइन्टी है, नाइन्टी का टू बाई थ्री करोगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, थ्री से कटोगे तो तीन तिहाई साठ काम करवाना है किसके, तीनों के साथ, ये दोनों तो माइनस में हो गए, तो माइनस माइनस ऐड करोगे तो पंद्रह माइनस ग्यारह मीन्स अब आपको कितना काम करवाना है, चार। टोटल काम कितना हो, एफिशिएंसी हो जाएगी घटने के बाद चार हो जाएगी। अब दो से काट दो तो दो से काटोगे दोस्तों तो कितने बार में जाएगा, तीस बार में, और ये कितना, दो। ठीक है दोस्तों, एक मिनट, कहीं लगता है हम्म, टैंक का दो तिहाई, टैंक का दो तिहाई मीन्स नाइन्टी, ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, तो दो से काटोगे तो पंद्रह हो जाएगा, तो पंद्रह घंटे टोटल लगेंगे, जो आपका ऑप्शन नंबर थ्री है। आई होप ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा कि अगर कोई टंकी खाली कर रही है तो उसको हम निगेटिव मार्किंग देंगे, और जो भर रही है तो उसको पॉजिटिव। एफिशिएंसी भी उसी प्रकार उसकी निगेटिव निगेटिव हो गई, ऐड हो गई तो माइनस ग्यारह हो गया, और ये पंद्रह है, पंद्रह माइनस ग्यारह तो चार एफिशिएंसी आ गई। चार एफिशिएंसी के साथ साठ काम करवाना है। अभी नब्बे था, नब्बे का बाई दो बाई थ्री हमने किया, टू बाई थ्री, तो हमारा सिक्सटी आया। इतना हमारा वर्क करना था, तो टोटल वर्क कितना हो गया, fifteen hour. I hope video आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और नेक्स्ट चैप्टर हम एवरेज का भी ला रहे हैं, जल्द ही एवरेज की वीडियो प्रीवियस ईयर के कराने वाले हैं, तो वो भी पूरे एवरेज के जितने भी S S C G D और एम टी एस में आए हैं, पूरे इसी लेवल का हमारा क्वेश्चन रहेगा। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching video. Next video पर मिलते हैं।